Hello friends, you are welcome in million concepts of English. हम Tintern Abbey पोइम जो कि ड्रामेटिक लिरिक है, इसके पार्ट सेकंड को लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन करेंगे। फर्स्ट पार्ट में हम हाफ पोइम को एक्सप्लेन कर चुके हैं, इसे आप प्लेलिस्ट में जाकर के देखेंगे। इसके सेकंड पार्ट को पढ़ने से पहले एक क्वेश्चन है जो पिछले में एक मिस्टेक हो गई थी। How many times did William Wordsworth visited Tintern Abbey throughout his life? तो अपने जीवन में उन्होंने तीन बार Tintern Abbey को देखा था, सत्रह सौ तिरानवे, सत्रह सौ अट्ठानवे और अठारह सौ इकतालीस। तो देखिए जहाँ जहाँ अठारह सौ इकतालीस लिखा है वहाँ वहाँ उस वीडियो में, पिछले वीडियो में गलती से सत्रह सौ इकतालीस हो गया था। तो आप जानते हैं सत्रह सौ इकतालीस का कोई भी औ-, औचित्य है ही नहीं, क्योंकि सत्रह सौ सेवेंटी में जब जन्म होता है तो सत्रह सौ इकतालीस का क्या मतलब है, ठीक है। तो अठारह सौ इकतालीस वहाँ कर लेना आप लोग, और इतनी अंडरस्टूड है कि ये बाई मिस्टेक है। चलिए पढ़ते हैं। तो पिछले वीडियो में जो हमने पढ़ा था वो पढ़ा था and all its aching joys are now no more and all its dizzy raptures. तो यह कहने का अर्थ है कि प्रकृति से जो मुझे आनंद मिलता था, इतना तीव्र आनंद मिलता था कि सीने में दर्द तक हो जाता था, और इतना आनंद मिलता था कि वो आनंद नशा उत्पन्न कर देने वाला होता था, क्योंकि प्रकृति के जो दृश्य थे, जैसे कि टाल रॉक्स हैं, माउंटेन है, डीप और ग्लूमी वुड है, उनके कलर और उनकी फॉर्म्स हैं, वो कवि के अंदर एक भूख जागृत कर देते थे। यानी कि कवि तुरंत उनको देखने की लालसा उत्पन्न, कवि के मन में उनको देखने की लालसा उत्पन्न हो जाती थी। तो ऐसे भाव अब प्रकृति जो कवि हैं यानी विलियम वर्ड्सवर्थ हैं, उनके हृदय से अब चले गए हैं, वो भावना अब बीत गई है। तो यहाँ तक हमने पढ़ा था। अब आगे पढ़ते हैं। फिर कह रहे हैं not for this faint I, इसके लिए मैं दुखी नहीं हूं, इस बात के लिए मेरा मन खिन्न नहीं है कि वो नशा उत्पन्न कर देने वाले आनंद या प्रकृति के सौंदर्य जो मेरे अंदर भूख जागृत कर देते थे, जो तुरंत मुझे लालसा उत्पन्न होती थी, तो वो चली गई है, वो भावना बीत गई है। नॉर मॉर्न नॉर मरमर, ना ही ऐसी बात पर, इस बात पर मैं दुख व्यक्त कर रहा हूँ और ना ही शिकायत कर रहा हूँ। क्यों? अदर गिफ्ट हैव फॉलोड, क्योंकि इसके बदले मुझे दूसरे उपहार मिल गए हैं। फॉर सच लॉस, ऐसे घाटे के लिए जो मुझे घाटा हुआ है, जो मेरी वो भावना बीत गई है, चली गई है, तो ऐसे घाटे के लिए मुझे दूसरे उपहार मिल गए हैं। I would believe abundant recompense, और मुझे विश्वास है कि ये जो मुझे उपहार मिले हैं वो उस घाटे की पर्याप्त क्षतिपूर्ति है, पर्याप्त भरपाई है। तो वो कौन सा उपहार मिला है? फिर वो कहते हैं for I have learned to look on nature, क्योंकि मैंने अब प्रकृति में देखना शुरू कर दिया है। तो यहाँ अर्थ यह है कि विलियम वर्ड्सवर्थ ने अब प्रकृति में या प्रकृति के प्रत्येक ऑब्जेक्ट में आत्मा के दर्शन करना शुरू कर दिया है। Not as in the hour of thoughtless youth, मैं अब इस तरह से नहीं देखता, यानी प्रकृति के सौंदर्य को मैं अब इस तरह से नहीं देखता जैसे कि मैं विवेकहीन जवानी के समय देखा करता था। But hearing oftentimes the still sage music of humanity, बल्कि अब मैं मानव जाति का जो स्टिल माने होता है शांत, यानी कि ध्वनि रहित गंभीर संगीत को मैं सुनता हूँ। अब मुझे प्रकृति में मानव जाति का जो गंभीर संगीत है वो शांत रूप में सुनाई देता है। नॉर हार्स नॉर ग्रेटिंग, वो संगीत ना तो हार्स है, यानी कि ना तो वो कर्कश है, नॉर ग्रेटिंग, और ना ही वो झल्लाहट पैदा करने वाला है। Though of ample power to chasten and subdue, हालांकि वो संगीत जो है शांत है, यानी कि ध्वनि रहित है, फिर भी उसमें ऐसी पर्याप्त शक्ति है टू चेस्टन एंड सबड्यू, जो मेरे हृदय को, मेरी आत्मा को शुद्ध करती है, एंड सबड्यू, और मुझे सन्मार्ग पर लाती है। देखिए सबड्यू का अर्थ होता है किसी को डांट डपट कर सही रास्ते पर लाना। तो उम्मीद कर रहे हैं आपको समझ में आया होगा। फिर अगले कह रहे हैं, देखिए इन बातों में आपने देखा कि विलियम वर्ड्सवर्थ ने प्रकृति में आत्मा के दर्शन करना शुरू कर दिए हैं। तो ये जो भाव है आत्मा के दर्शन, इसको कहा जाता है मिस्टिकल पैंथिज्म, रहस्यमयी सर्वेश्वरवाद, यानी कि प्रकृति के प्रत्येक कण में आत्मा के दर्शन करना, ईश्वर के दर्शन करना, मिस्टिकल पैंथिज्म कहा जाता है। ये पूछा जाता है, ध्यान रखना। फिर कह रहे हैं, और ये जो स्टेज है वो विलियम वर्ड्सवर्थ की थर्ड स्टेज है हिज लव ऑफ नेचर पर, क्योंकि बात हुई थी कि प्रकृति में उन्होंने, यानी कि Tintern Abbey में उन्होंने प्रकृति के प्रति जो प्यार है उसको तीन स्टेजेस में डेवलप किया है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। तो ये आपकी थर्ड स्टेज है, और थर्ड स्टेज वो होती है कि प्रकृति के प्रत्येक कण में आत्मा के दर्शन करना शुरू कर देते हैं। चलिए शुरू करते हैं। And I have felt a presence that disturb me with the joy of elevated thought. मैंने एक ऐसी शक्ति की उपस्थिति को महसूस करता हूँ जो मुझे उच्च विचारों के साथ आनंद से व्याकुल कर देती है। यानी कि प्रकृति में अब वो ऐसी शक्ति की उपस्थिति देखते हैं जो उनके आनंद को बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है। A sense sublime of something far more deeply interfused, और ऐसी उत्कृष्ट अनुभूति को मैंने महसूस कर रहा हूँ जो दूर दूर तक प्रत्येक वस्तु की गहराई में बसी हुई है। यानी कि हर वस्तु में वो उपस्थिति बसी हुई है, वो आत्मा हर वस्तु में बसी हुई है। मैं ऐसे उच्च विचारों को अनुभव कर रहा हूँ। Whose dwelling is in the setting sun, जिसका निवास अस्त होते हुए सूरज में है।
सूरज के प्रकाश में है। And the round ocean and the living air, इस गोल गोल सागर में है और बहती हुई हवा में है। And the blue sky and in the mind of man, नीले आकाश में है और वो जो शक्ति है वो मनुष्य के मन में है। A motion and a spirit, वह एक गतिमान शक्ति है, वह एक आत्मा है। That impels all thinking things, जो सभी सोचने वाली चीजों में, यानी कि सभी चिंतनशील प्राणियों में को सोचने, and all objects of all thoughts, सभी प्रकार के वस्तुओं को, and rolls through all things, और सभी के साथ घूमती है। तो यहाँ कह रहे हैं वह एक ऐसी गतिमान शक्ति है, एक आत्मा है जो सभी चिंतनशील प्राणियों में बसी हुई है और सोचने तथा कर्म करने की जो है प्रेरणा देती है। And rolls through all things, जिस प्रकार सभी चीज़ें गतिमान हैं तो वो भी सभी चीज़ों के साथ मिलकर के स्वयं भी गतिमान है, यानी कि वह एक गतिमान शक्ति है। तो फिर आगे कह रहे हैं, therefore I am still a lover of meadows and the woods and mountain and of all that we behold from this green earth, of all the mighty world of eye and ear, both what they have half create and what perceives. तो कह रहे हैं कि यही कारण है कि मैं अब भी इन चरागाहों का, इन जंगलों का, इन पर्वतों का और उन सभी चीज़ का जो हम इस हरी धर, भरी धरती पर चारों तरफ देखते हैं, मैं उन सब का प्रेमी हूँ। Of all the mighty world of eye and ear, और पूरे शक्तिशाली संसार का जिसको हम आँखों से देखते हैं और जिसको हम कानों से सुनते हैं, मैं उन सब का प्रेमी हूँ। Both they have create and by and what perceive, चाहे वे कल्पना की द्वारा आधे क्रिएट ही क्यों ना हो, चाहे वे कल्पना की शक्ति द्वारा क्रिएट हो या जो वास्तव में दिखाई देते हों, मैं इस पूरी प्रकृति का एक प्रेमी हूँ। अगले कह रहे हैं, वेल प्लीज टू रिकग्नाइज, मैं ये जानकर बड़ा खुश हो गया हूँ, यानी मुझे ये जानकर बड़ी खुशी होती है। तो किस बात की खुशी होती है वो भी देखते हैं। In nature and the language of the sense, in nature का यहाँ पर अर्थ है कि मेरी जो मानसिक अनुभूति है, जो मन में महसूस किया है, and the language of the sense, और जो मेरी इंद्रियों ने जो मुझे संदेश भेजे हैं उनके द्वारा मैंने इस बात को जान लिया है और इस बात को मैं जानकर बड़ा खुश हूँ। किस बात को? The anchor of my purest thought, कि जो प्रकृति की जो आत्मा है वो मेरे शुद्धतम विचारों का एक एंकर है, यानी कि एक स्थायी स्रोत है, वो नर्स है, वो गाइड है, यानी कि मार्गदर्शक है। The guardian of my heart, और मेरे हृदय का एक अभिभावक है। The soul of my moral being, और मेरे नैतिक जीवन की आत्मा है। तो ये सारी बात को पहचान कर मुझे बड़ी खुशी होती है। तो यहाँ साफ है कि उन्होंने प्रकृति के प्रत्येक कण में आत्मा के दर्शन किए हैं और वो आत्मा उनको एंकर के रूप में, उनके नर्स के रूप में, गार्जियन के रूप में, गाइड के रूप में उनको सपोर्ट कर रही है। अगले कह रहे हैं, nor perchance if I were not thus taught, nor perchance, काश किसी कारण से, यानी किसी भी कारण से, if I were not thus thought taught, यदि मुझको ये शिक्षा ना मिली होती। कौन सी शिक्षा? कि प्रकृति मुझको हमेशा गाइड कर रही है, प्रकृति मुझको मार्गदर्शन कर रही है। Should I the more suffer my genial spirit to decay, तो क्या जो मेरी जेनियल स्पिरिट थी, क्या जो मेरी खुशी आत्मा थी, प्रसन्न आत्मा थी, वो डिके हो जाती? बोले नहीं। बोले अगर मुझको प्रकृति से इस प्रकार की प्रेरणा ना भी मिली होती तो भी मैं खुश होता, मैं दुखी नहीं होता। कहने का अर्थ यह है कि प्रकृति से चाहे किसी को प्रेरणा मिले या ना मिले, लेकिन प्रकृति किसी को दुखी नहीं करती। फिर अपनी बहन को संबोधित करते हुए कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं? For thou art with me here upon the bank of this fair river, क्योंकि अब तुम मेरे साथ इस सुंदर नदी, जो नदी बाय है, उसके किनारे मेरे साथ हो। दाऊ माय डियरेस्ट फ्रेंड, तुम मेरी सबसे प्रिय मित्र हो। माय डियर डियर फ्रेंड, मेरी प्यारी प्यारी मित्र। And in thy voice I catch the language of my former heart, And in thy voice I catch the language of my former heart. अब इसको समझिए क्या कहना चाह रहे हैं। देखिए, पाँच वर्ष पहले जब विलियम वर्ड्सवर्थ सत्रह सौ तिरानवे में आए थे तो पहली बार उन्होंने Tintern Abbey के पास जो प्राकृतिक सौंदर्य देखा था, तो उस सौंदर्य को देख करके वे बहुत ज़्यादा खुश हो गए थे, बहुत ज़्यादा गदगद हुए थे। तो कह रहा है जो भावना मैंने पाँच वर्ष पहले महसूस की थी, जो विचार मेरे पाँच वर्ष पहले आए थे, वही भाव in thy voice I catch, तुम्हारी आवाज में मुझको दिखाई दे रहा है। उम्मीद करें समझ में आ रहा होगा आपको। And read my former pleasure in the shooting light of thy wild eyes. और मैं अपनी पुराने आनंद को, जो मुझे पहले आनंद मिला था, तुम्हारी जिज्ञासापूर्ण तीक्ष्ण आँखों में, आँखों की चमक जो है, मुझे उस पहले प्राप्त आनंद को तरोताजा कर दिया है। अब मुझे याद आ गया है कि मैंने किस प्रकार उस समय आनंद लिया करता था। तो तुम्हारी आँखों में देखकर, तुम्हारी बातों को सुनकर, जिस प्रकार तुम महसूस कर रही हो, तो उससे मुझे अपना पुराना एहसास याद आ गया है। फिर अगले कह रहे हैं, O yet a little while may I behold in thee, sorry कुछ रह गया क्या? हाँ सही है। O yet a little while, थोड़ी देर के लिए, may I behold in thee what I was once, क्या मैं तुम्हारी आँखों में वो चीज देख सकता हूँ जो मैं पहले था। तो कहने का अर्थ है, जब पहली बार कोई भी किसी प्राकृतिक सौंदर्य को देखता है तो उसका मन जो है बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न होता है। एक्चुअली में विलियम वर्ड्सवर्थ दूसरी बार आए हैं, लेकिन डोरोथी जो है वो पहली बार आई है। तो पहली बार जब कोई व्यक्ति को देख, कोई चीज़ देखता है प्राकृतिक सौंदर्य, तो उसका मन ज़्यादा खुश होता है। तो वही कह रहे हैं, ओ येट अ लिटिल वाइल, थोड़ी देर के लिए, may I behold in thee what I was once, क्या मैं तुम्हारे अंदर झांक सकता हूँ जो मैं पहले महसूस करता था। माय डियर डियर सिस्टर, मेरी प्यारी प्यारी बहन, and this prayer I make, और मैं ये प्रार्थना करना चाहता हूँ, कौन सी?
Knowing that nature never did betray, ये जानता हूँ कि प्रकृति कभी भी धोखा नहीं देती। The heart that loved her, उस हृदय को जो उसे प्यार करता है। तो कहने का मतलब है कि प्रकृति अपने प्यार करने वाले से कभी भी बेवफाई नहीं करती, वो हमेशा उसको बदले में प्यार देती है। इट्स हर प्रिविलेज, यही उसकी विशेष गुण है, यानी कि ये प्रकृति का विशेष गुण है कि जो उसको प्यार करता है उसे वो बदले में प्यार देती है, बेवफाई नहीं करती। फिर अगले कह रहे हैं, through all the years of this our life to lead from joy to joy, और वह हमें सारे जीवन भर एक सुख के बाद दूसरा सुख प्रदान करती रहती है। यहाँ भी समझ में आ रहा होगा। देखिए जो मैंने नंबर डाले हैं यहाँ पर इस प्रकार, तो ये सुविधा के लिए डाले हैं ताकि एक एक छोटे छोटे पैसेज में इसको एक्सप्लेन किया जा सके। फिर कह रहे हैं, for she can so inform the mind that is within us, क्योंकि for she can so inform the mind that is within us, जो मन हमारे अंदर है तो वह हमारे मन को, हमारे दिमाग को ऐसी शिक्षा देती है। कैसी शिक्षा देती है? सो इम्प्रेस, वह हमको इस प्रकार प्रभावित करती है, विद क्वाइटनेस एंड ब्यूटी, वह शांत प्राकृतिक सौंदर्य से, and so feed with lofty thoughts, उत्कृष्ट विचारों से, दैट नाइदर ईविल टंग, जिन विचारों को ना तो हमारी अवमानना, नॉर रैश जजमेंट, ना ही झूठे आरोप, नॉर द स्नीर और सेल्फिश मैन, और ना ही स्वार्थियों की उपहासपूर्ण यानी कि मजाक बनाती हुई नजरें, nor greetings where no kindness is, और ना ही कोई बनावटी बधाइयाँ जिनमें कोई सहानुभूति नहीं होती, nor all the dreary intercourse of dairy of daily life, और ना ही हमारे दिन, दिन प्रतिदिन के नीरस, डेयरी माने नीरस काम धंधे, shall ever prevail against us, हमको दुखी कर पाएंगे, और डिस्टर्ब आवर चीयरफुल फेथ, और ना ही हमारे जो दृढ़ विश्वास है उसको हिला पाएंगे। That all which we behold is full of blessing, कि जो हम प्रकृति में चारों ओर देखते हैं वह हमारे लिए सुखों से भरा हुआ है। तो अगर नहीं समझ में आ रहा है तो उसको एक बार में पढ़ते हैं। तो वो कह रहे हैं कि प्रकृति हमारे मन को इस प्रकार शिक्षा देती है, यानी कि प्रकृति हमारे मन को शिक्षित करती है। कैसे? इस प्रकार करती है, अपनी शांति से के साथ और अपनी सुंदरता के साथ। प्रकृति हमको इस प्रकार शिक्षित करती है कि, कि जो हमारी बुराइयां करते हैं, यानी कि जो हमारे अवमानना करते हैं, जो हमारे पर झूठे आरोप लगाते हैं और जो लोग हमारी तरफ उपहासपूर्ण नज़रों से देखते हैं, यानी कि घृणित मुस्कुराहट से देखते हैं और ऐसी बधाइयाँ देते हैं जिनमें कोई सहानुभूति नहीं होती, और हमारे जो दिन भर के काम धंधे हैं, खाना कमाना पीना, ये सब, ये जो नीरस काम धंधे हैं, वो सारी बातें हमें दुखी नहीं कर पाएंगी और ना ही हमारे इस विश्वास को डिगा पाएंगी कि प्रकृति में जो चारों तरफ सुख भरा है वो हमारे लिए ही है। तो पूरे का सार यही है कि हम चाहे कितने भी दुखी क्यों ना हो, प्रकृति की शरण में जाकर के हमको सुख ही मिलता है। अगले देखते हैं। Therefore let the moon shine on thee in the solitary walk. तो कह रहे हैं इस प्रकार let the shine moon shine on thee in solitary walk, यानी तुमको अकेले चांदनी रात में टहलना चाहिए, यानी कि खुले में घूमो ताकि चांदनी रात तुम्हारे सिर के ऊपर हो, यानी कि तुम्हें चांदनी रात में घूमना चाहिए, अकेले घूमना चाहिए। And let the misty mountain winds be free to blow against thee, और जो प्रातःकालीन की जो स्वच्छ हवा है, यानी पर्वतों से चलने वाली हवा है, उस हवा में तुम्हें घूमना चाहिए, वो हवा तुम्हारे चेहरे पर पड़नी चाहिए। And in the after years, after years का मतलब जब तुम उम्र दराज हो जाओगी, जब तुम बूढ़ी हो जाओगी, when these wild ecstasies shall be matured, तो ये जो प्रकृति से प्राप्त होने वाली जो आनंद है वो भी मेचर हो जाएंगे।
यानी कि वो भी गहन सुख में बदल जाएँगे। इनटू ए सोबर प्लेजर, यानी गहन सुख में बदल जाएँगे। When thy mind shall be a mason for all lovely form, तो तुम्हारा जो मन है वो इन मीठी मीठी स्मृतियों का भंडार गृह बन जाएगा। तुम्हारे मन में मीठी मीठी स्मृतियां भर जाएंगी। Thy memory be as dwelling place, और तुम्हारा जो याददाश्त है वो ऐसी सुंदर सुंदर चीज़ों का एक ड्वेलिंग प्लेस बन जाएगा। For all sweet sound and harmonies, यानी कि सभी सुंदर संगीतों का और सभी समरसताओं का तुम्हारा मन जो है एक भंडार बन जाएगा, यानी कि तुम्हारे मन में शांति बैठ जाएगी, यानी कि तुम्हें सुखद एहसास होगा। फिर अगले कह रहे हैं ओ देन, अरे तब, अरे तब, इफ सॉलिट्यूड और फियर और पेन और ग्रीफ, जब एकांत, भय, दर्द, दुख शुड बी दाई पोर्शन, जब तुम्हारी जिंदगी में आ जाए, with what healing thoughts of tender joy, तो इन हीलिंग करने वाले विचारों से और कोमल आनंद के साथ, विल दाउ रिमेंबर मी, तब तुम मुझे याद करोगे, एंड दीज माई एग्जर्शंस, और यही मेरी तुम्हारे लिए एक सलाह है कि जो सलाह क्या है कि जो प्राकृतिक सौंदर्य है आपको जीवन भर एक शांति प्रदान करता रहेगा। फिर अगले कह रहे हैं नॉर परचांस, मान लो किसी भी बात से या संयोग से, if I should be where I no more can hear thy voice, कि मैं तुमसे इतना दूर पहुंच जाऊं कि मैं तुम्हारी आवाज़ को ना सुन सकूं या मैं तुम्हारे पास ना होऊं। Nor catch from thy wild eyes these glimpse of past existence, मैं तुम्हारी नज़रों को ना देख पाऊं जो इन सुखों की चमक से भरी हुई है। यानी कि मान लो संयोग से मैं उस समय तुमसे इतनी दूर हुआ कि ना तो मैं तुम्हारी आवाज़ सुन सकूं और ना ही तुम्हारी आंखों की चमक देख सकूं, जो मुझे, जो पहले तुमने प्रकृति के प्रति प्रेम की याद दिलाते हैं, तो वो ना देख पाऊँ। Wilt thou then forget that on the bank of this delightful stream we stood together. तो क्या ऐसे समय में तुम ये बात भूल जाओगी कि हम दोनों इस नदी के तट पर खड़े हुए थे? यानी कि ये प्राकृतिक सौंदर्य तुमको रह रह कर याद आएगा। And that I so long a worshipper of nature, कि मैं बहुत लंबे समय से जो कि प्रकृति का पूजक रहा हूँ, hither came unwearied in that service, यहाँ पर मैं बिना थके, या बिना थके मतलब उत्साहपूर्वक यहाँ पर आया था उसकी प्रकृति की सेवा में। रादर से या ये कहिए विद बार्मर लव, एक उत्साह भरा प्रेम लेके आया था। ओ with far deeper zeal of holier love, या ऐसा कहिए कि मैं पवित्रम प्रेम, होलियर लव मतलब बहुत ज़्यादा पवित्रम प्रेम लेके आया था और गहन उत्साह भरा हृदय लेकर आया था। अगले कह रहे हैं nor wilt thou then forget, और ना ही तुम ये भूल पाओगी, ना ही तुम ये भूल पाओगी that after many wandering many years of absence, कि अनेकों स्थानों पर भटकने, भटकने के बाद, कई वर्षों के अंतराल के बाद, these sorry these steep woods and lofty cliffs, ये ढलुआ जंगल और शानदार ऊंची ऊंची चट्टानें, and this green pastoral landscape, और ये हरे भरे देहाती भूस्थल, were to me more dear, मुझे बहुत ज़्यादा सुंदर लगते थे, both for themselves and for thy sake, और ये खुद के लिए भी सुंदर लगते थे और इसलिए भी सुंदर लगते थे क्योंकि तुम मेरे साथ थे। तो उम्मीद कर रहे हैं आपको पसंद आया होगा। Thank you, all the best.